नमस्कार ये सवाल है देख लिजे उन्निस धूर में किस तरह का मकान बनेगा उन्निस धूर का नक्सा बनाईए ये सवाल है तो देख लिजे इस तरह का मकान आप बनाते हैं तो इस तरह का मकान बनाने में कुछ लागत में सस्ता पड़ता है पचीस फूट चवड़ाई लीजिए और पचास फूट लंबाई लीजिए यह तो 19 धूर बराबर होता है 1293 दसमलो एक आठ वर्क फूट होता है 1293 वर्क फूट मानके चलिए पचीस गुड़े 50 में मकान बनाई है इसमें कुछ लागत में कम होता है इस तरह का यदि लंबा घर बनाते हैं तो देख लिजिए किस तरह का बनेगा यह यह देखें 25 फिट चवड़ाई है और 50 फिट लंबाई है एक फिट यहाँ पर इस पेस छोड़ा गया है लंबाई जो जो है 51 फिट होगा 25 फिट चवडाई रखेंगे तो 19 धूर में तो देख लेजिए इसको आगे यह देखिए इस तरह से यहां पर एक रूम बनेगा और इधर भी देखिए यहां पर आप जो है शीड़ी बना सकते हैं यह देखिए इस प्रकार से आप बनाएए यह बेडरूम हो गया यह भी बेडरूम हो गया और यह हो गया कीचन और यहां पर ड्राइंग रूम निकलेगा देखिए इस प्रकार से यह देखिए यह देखिए यहां पर यहां पर जो है टोईलेट बाथरूम है और इसको जो है इस बेडरूम का कामन टोईलेट यह है इसको जो है अटाइस टोईलेट बना दिजे इसको और यहां पर इस प्रकार से आप सिढ़ी दे दे जेसको यह देखिए आई से यहां से आप जो है दाहिना मूर बनाइए इसको आपका यदि जमीन जैसा है वैसे यदि इधर से है तो इधर से टर्निंग करके यहां पर उपर जा सकते हैं और यदि कि इसका जो है इधर से भी आप बनवा सकते हैं ऐसे इस प्रकार से किस दिशा में है इसको देख करके आप बनाइए ताकि जो है दाहिना मूर बने शिड़ी हमेशा दाहिना मूदते हुए चढ़ना चाहिए उपर यह सीड़ी है और हम यहां पर अब हम बनाते हैं देख लिए यहां पर अब हम इसको हम ड्रॉइंग हाल बनाते हैं इसको इसको जो है ड्रोइंग हाल दे दिजिए और इसको हम बनाएंगे ये किचन किचन इसको बना लिजिए देख लिजिए इसको किचन दे देते हैं कीचन के लिए आप इसका दर्वाजा इधर लिए इस प्रकार से यह देखिए इस दिरस्ते जो है यहां कीचन का दर्वाजा हो गया यहां से परवेश करेंजे इसको उपन रखिए इसको यह जो है Edining Table यहां पर रख सकते हैं यहां से सीधा है बनके यहां यहां बेडरूम में बेड लगा दिज़े बेड लगाने के लिए आप ज़ो है Color Change कर देजिए इस परकार से देख लिए यहां पर इस तरह से बेड लगा दिज़े यह देखिए यह बेड्रूम है, यह भी बेड्रूम है, यहां पर भी आप यह बेड्र लगा सकते हैं, लगा दिजिए इस परकार से, यह देखिए, यह बेड्र लग गया, यह बेड्रूम है, और यह भी बेड्रूम है, यहां पर भी बेड्र लगा दिजिए, यह देखिए, इस तरह से, य यह देखी यह बेड़ लग गया है आद हैं हाँ इसमें जो है आप कि यह तद्धमिट हरे यहां पर दर्वाजा यहां पर भी द दर्वाजा यहां पर भी दड्वाज तिम तरफ तम फिट का दिजri और यहां भी इस तरह से को तो यह इसका भी जो है हम color change कर लेते हैं, यहां से ले लेते हैं coloring, यह देखिए यहां से ले लेते हैं, ice से, यह देखिए, इस परकार से यहां दर्वाजा, यहां भी दर्वाजा दे दिजिए, यह देखिए, यह जो है, दर्वाजा का है, इस प्रकार से यहां दर्वाजा में कलर कर लेते हैं, यह देखिए, इस तरह से जो है दर्वाजा दे सकते हैं, यहां पर दे देजिए, खिड़की यह देखिए इस तरह से, यहां पर खिड़की दे देजिए, इस तरह से यह खिड़की हो गया, और इसी तरह यहां से यहां त सेम देख लिए इसके सीध में होना चाहिए अच्छा दिखेगा सेम और यहाँ पर भी देदेजिए क्रेकि यह不好意思 कि देदे गिए पर और यहां पर भी देजिए खिरकी इस तरह से किचान में देजिए खिरकी यह देखिए इस प्रकार से और यहां पर हॉल में देजिए बड़ा खिरकी इस तरह से यह देखिए और यहां पर देजिए खिरकी इस तरह से और इधार भी दे दिजिए आई से बीचों बीच में दिजिए इस परकार से ये देखिए ये रहा और ये जो है अटाइस टोइलेट में दे दिजिए इस परकार से और एक कामन टोइलेट बाथरूम एक टोइलेट पलस बाथरूम है यहां पर दे दिजिए और इसमें भी दे दिजिए ये रहा शुंदर जखास इस तरह से मकान जो है बनता है अब यहां पर आप आलमारी बना के इस तूप ये रहा ग्रेनाइट आप लगा सकते हैं इसमें अलमारी बना के इसमें जो है इस तरह से यहाँ पर अच्छा सा ये देखें इस तरह से अलमारी देजिए पहले है इस परकार से बनाते जाए अलमारी लगवा देगे शांदार और सुन्दर लगेगा ये रहा इस तरह से अलमारी बना करके इसके उपर में इसके उपर में ग्रेनाइट लगा देगे इस परकार से ये रहा आई से इस तरह से और इसका कलर चेंज कर देजिए आई से ये रहा ग्रेनाइट का कलर इस तरह से बहुत ही सुन्दर किचन मना सकते हैं इसमें लिख देजिए लिख देते हैं किचन किया नहाए इस तरह लंभाई क्यावडाई ए जो यहां ते यहां तक दस गुरे यहां पर दस गुरे यहां पर दस गुरे डस गुरे यह हो जाता है, आठ दसम लो, यह आठ इंच पड़ेगा, आठ दसम लो, आठ इंच, आठ दसम लो, आठ इंच का किचन होगा, यहां से यहां तक बारा फिट है, बारा फिट में तीन फिट जो है कम कर दिये दर्वाजा, तो नव फिट बचा, नव फिट में चार इंच का दिवार दिजिए अंदर का सभी दिवार को, तो 4 इंच कम हो गया, तो 8 फिट, 8 इंच बचा, इस प्रकार से इसका जो है इस तरह से चवड़ाई को काता गया है, 8 फीट 8 ऐशे अव ऐसे जो है 10 फीट है यह और यहाँ से यहाँ तक पूरा जो है डाइनिंग टेबल लगा दिजी हाँ पर इस तरह से यह देखिए यह रहा डाइनिंग टेबल बहुत ही शांदार लगेगा यह डाइनिंग टेबल है हाँ थोड़ा लंबा हो रहा है वीडियो और हमारे चैनल में पले लिस्ट में जाके आप सभी नक्सा वीडियो को देख सकते हैं अब हम एक डाइनिंग हाल को लिख लिजिए ये ये आदाइनिंग हाल है इसका लंबाई इसका है इस तरह से लंबाई मान लिजिए यहां से किचान से इस दिवार तक तो यह सारहे तेरा फिट का है तेरा दसम लओ छे इंच इस तरह से लिख लिए तेरा दसम लओ छे इंच बुरा दस इस प्रकार से हैं यहां पर यह दस फिट का चवड़ाई है पूरा यहां से हां इस पेस है अच्छा सा सुन्दर सा हाल और यह देखिए यह जो है यह होल ड्राइंग होल है इसका लंबाई चवड़ाई है इस फिट का है इस तरह से जो है इस तरह से लंबाई को तेरा फिट काता गया है इसमें भी आप टेवा लगा दिजीए इहां पर अच्छा सा इस तरह से यह देखे इस तरह से table लगा सकते हैं यहाँ पर शांदार इस परकार से शांदार table लगा दिजिए यह देखे यह जो है drawing room है इतना लंबाई चवडाई इसको तो जान भें इसका लंबाई चवडाई पूरा city room का पूरा इस दिवार से इस दिवार तक और यहां तक यह 12 गुड़े 12 का है इसको लिख दिजिए याद आएगा 12 गुड़े 12 का फुल इस पेस है यहाँ पर आप जो है दर्वाजा दे दिजिए अपने हिसाब से जितना चवडा दे सकते हैं आपका सीड़ी के लिए इफ्राद इस पेस बचेगा उपर यहां से उपर जा सकते हैं या तो इधर से ऐसे जाके यहां पर इस तरह से बहुत ही अच्छा और सांदार लगेगा यह और इसको देखिए यह वाला रूम आपका 11 दसम लओ यानि 11 फिट चार इंच इस तरह से है 11 फिर चार इंच बुरा बारा का है यह बेडरूम है लिखली यह बेडरूम इसमें भी बेडरूम यह है बेडरूम शांदार बेडरूम है और इसका लंबाई चवडाई यह 28 टोएलेट है इसको लिख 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 लिज एती एती मीन्स 28 टोएलेट समझ जाएगा इती है 28 टोएलेट है और इसका लंबाई चवडाई है चार फीट 8 इंच है और तो प्यवडाई है इसका कि बुराई कि खेक है इस तरह से चेप है आप चार फीट 8 इंच तो तोएले ट है यह इसको आप लिख लिख लिख़िए कामन तोएलेट बाथरूम है तो यह common CTB लिख लिख लिखे, common toilet bathroom है, इसका लंबाई चवडाई है, 8 गुड़े 6 कर दिजिए इसको इस तरह से, अब इसका तो मालूम है, इसका लिख लिख लिखे हैं, यह bedroom का लंबाई चवडाई दिख लिखे, हटाफट में, यह 12.8 इंच, 12.8 इंच, गुड़े 11.45 का है, 11.4 इंच, इसके यह जो लिया गया है ना, इस तरह से, इसके बराबर है, ऐसे 11.4 इंच, ऐसे 12 इंच है, और यह room, यह room का भी लंबाई चवडाई दिख लिख लिखे, कितना है इसका भी, यह दिखे, यह room, यह room भी, 12 गुड़े, यह आईशे तो 12 फिट है, सेम, इसके जैसा ही है, 12 गुड़े, यह भी जो है, 12.8, 12.8, यानि कि 12, यहां पर यह भी, 12, गुड़े 12.8 है, यह, 12 फिट, 8 इंच, इसका, इस तरह से, लंबाई को लिया गया है, इस तरह से, दोनों कला, इस तरह से, लंबाई सेम है, इसका जो है, यह, इस तरह से, चवड़ाई, 11 फिट, 4 इंच है, और इस बेडरूम का, इस तरह से, चवड़ाई, 12 फिट है, इसको द्यान दिजे यह डेड्रूम है लिक लेड्रूम है और ये भी बेड्रूम है उस तरह से और अब हम यहां पर प्रवेश द्वार बना इस तरह से अब परवेश द्वार बना दिए ये देखिए यहां पर हम परवेश द्वार बनाते हैं यहां पर इस तरह से यह देखिए यह रहा परवेश द्वार इस तरह से बनाईए और सांदार सुन्दर इस परकार से मकान बना सकते हैं इस तरह से बनाने से लागत थोड़ा कम लगता है और जो है इसका आप कितना रूम बनाना चाहेंगे तो आपके जमीन के अनुसार है आप जो है ऐसे बना सकते हैं और हमारे इस नक्सा का विडियो को चैनल के नक्सा होम नक्सा के पले लिस्ट में जाके सभी नक्सा को देख स लगते हैं यदि अच्छा लगे तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए विडियो को शेर कीजिए धन्यवाद